नमस्कार विद्यार्थियों, उम्मीद कर कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतर होंगे, मस्त होंगे, एकदम टनाटन होंगे। बेटा आज मैं लेक्चर्स लेके आया हूँ विराम चिन्ह का। किसका? विराम चिन्ह, जो कि मराठी में दो गुण का था। कितने गुण का? दो गुण का। बहुत ही हाई लेवल कॉन्फिडेंस के साथ आया हूँ आज, एकदम फाड़ के लेक्चर रख देना है। दो मार्क, दो अंक, दो गुण, कोई भी हमसे छीन नहीं सकता सर। हाँ कोई बात नहीं, वेरी गुड, इतना कॉन्फिडेंस तो होना चाहिए। यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखा है आपका? डेट बाईस ग्यारह है, मराठी दसवीं कक्षा और नाइन्थ वाले भी इसको सीख सकते हैं। ओके, यहाँ पे क्या विराम चिन्ह है, दो गुण, हेडिंग क्या है? विराम चिन्ह का मतलब क्या होता है? कोई भी चिन्ह, बराबर। यहाँ पे चिन्ह की बात होगी, कितने तरह के चिन्ह होते हैं यहाँ पे, जो इंपॉर्टेंट चिन्ह आपको यहाँ पे बताया गया है, तो आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से सीख सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप क्या है आपका पहले, सबसे पहला क्या है आपका पूर्ण विराम चिन्ह। क्या है आपका सबसे पहला आपका पूर्ण विराम चिन्ह है, जो कि एक बूंदी है। दूसरा क्या है आपका अपूर्ण विराम चिन्ह है। क्या है आपका अपूर्ण विराम चिन्ह है, यहाँ पे दो बूंदी है ऊपर नीचे। सबसे पहले फिर तीसरा क्या है अर्ध विराम चिन्ह है बेटा आपका, यहाँ पे क्या है बूंदी है और एक स्वल्प विराम टाइप का है। ओ, ओके, ये क्या हो गया अर्ध विराम। यहाँ पे अपसारण चिन्ह, यहाँ पे क्या अपसारण बड़ा होता है और संयोग क्या होता है थोड़ा छोटा होता है। ओके, अवतरण इसको कौन सा एक अवतरण है, इसमें एक है तो क्या बोलते हैं इसको एकेरी अवतरण। क्या बोलते हैं आप इसको एकेरी अवतरण। यहाँ पे लिख लीजिएगा आपको एकेरी अवतरण चिन्ह। यहाँ पे छठवा क्या है आपका स्वल्प विराम चिन्ह। क्या है स्वल्प विराम चिन्ह, ऐसे है। प्रश्न चिन्ह मतलब क्वेश्चन मार्क। उद्गार चिन्ह मतलब क्या हो गया, पानी आया, पानी आया और टपक गया, क्या हो गया आपका उद्गार चिन्ह हो गया। क्या हो गया आपका ये उद्गार चिन्ह हो गया। आपका यहाँ पे संयोग में बताया, संयोग और अपसारण में आपको डाउट रहेगा क्योंकि संयोग मतलब छोटा होता है, अपसारण मतलब बड़ा होता है। तो यहाँ पे दुहेरी अवतरण, अवतरण भी चिन्ह ठीक है, लेकिन यहाँ पे दो है, इसमें इसमें एक है, इसमें दो है, इसको इसके लिए क्या बोलते हैं इसको दुहेरी अवतरण चिन्ह। अब बात करते हो आपको जो क्वेश्चन है ना, किस हिसाब से आएंगे, आपको क्वेश्चन किस हिसाब से आएंगे। तो यहाँ पे दो तरीके से आ सकते हैं, ज़्यादातर तो ऐसे आएगा कि पूरी मतलब आपको दिया गया, आपको वाक्य पर उसमें विराम चिन्ह को आपको क्या वापरना है, उपयोग करना है, यूज करना है। लेकिन दूसरी कंडीशन क्या बोलेगा कि मान लो यहाँ पे दिया है, इसी में से लगा के जो भी चाहिए, मान लो इसी में दिया है तो बोलेगा कि इस वाक्य से मतलब पूरी वाक्यांचे वाक्य प्रकार ओळखा, मतलब जो वाक्य का कौन सा प्रकार है उसको आपको पहचान कर लिखना है। दूसरी कंडीशन क्या है, पुढील वाक्यांत योग्य विराम चिन्ह उपयोग करा, मतलब क्या बोलेगा आपको उपयोग करने बोलेगा, आपको यूज करने बोलेगा। क्या करने बोलेगा आपको उपयोग करो, यूज करो, उसमें लगाओ, क्या क्या लगने वाला है। तो हम बात करेंगे सबसे पहले पूर्ण विराम एकदम नॉर्मल सेंटेंस में लगता है। अपूर्ण विराम जब कोई सेंटेंस क्या रहता है, पूर्ण नहीं रहता। ये कब लगता है, ये भी बहुत आपको जितना इम्पोर्टेंस है मैं बताता हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात, एक आठ, इतना आपको इम्पोर्टेंस आने वाला है। अगर मैं बात करूं अवतरण चिन्ह तो कब लगता है? जब कोई व्यक्ति किसी से बात करता है। बोलते ना आप लोग ले अगर इंग्लिश में पढ़ा होगा नरेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट, तो लगता है ना कामा डबल इन्वर्टेड कामा, वो सब यूज है। ओके, यहाँ पे क्या है स्वल्प विराम चिन्ह। जब कोई चीज़ बहुत बार से मैं बोलूँ कि गंगा, गंगा यमुना सरस्वती, तीन कई मतलब बहुत सारी एक ही जाति एक ही प्रजाति की चीज़ें क्या होती है रिपीट होती है, तो उसमें आप क्या लगाते हैं स्वल्प विराम। प्रश्न मतलब जब कोई क्या करता है बेटा प्रश्न पूछता है, क्या करता है कोई जब प्रश्न पूछता है। यहाँ पे उद्गार चिन्ह मतलब क्या होता है, जब फीलिंग वगैरह इमोशंस का अपन व्यक्त करते हैं तो क्या लगता है यहाँ पे उद्गार चिन्ह। संयोग चिन्ह मतलब जैसे मैं बोल रहा हूँ कि घरों घरी, घरों घरी मतलब कहीं ना कहीं दो चीज रिपीट होता है, घरों घरी दोनों क्या होता है कहीं ना कहीं सेम चीज है, तो क्या लगता है घरों घरी। यहाँ पे दुहेरी कब लगता है, फिर बोला direct indirect double comma double inverted comma. Okay, आप इतना समझ सकते हैं। अब चलते हैं अपने टॉपिक के उधर। क्या बोला आपको, पुढील वाक्यांत योग्य विराम चिन्हांचा उपयोग करा। मतलब क्या बोला, कोई सेंटेंस दे दिया आपको, बोला कि जो भी योग्य है इसको जो विराम चिन्ह उपयोग करने योग्य है उसे अब उपयोग कीजिए। यहाँ पे सबसे पहले क्या है, माझी शाळा घराजवळ आहे, माझी शाळा घराजवळ आहे। आपको क्या दिया बेटा कि यहाँ पे एकदम सिंपल सेंटेंस दिया है। क्या दिया है, एकदम सिंपल सेंटेंस दिया है। एकदम सिंपल सेंटेंस की बात करें तो यहाँ पे क्या लगा सकते हो कि सर माझी शाळा घराजवळ आहे। मैंने क्या बोला बेटा, अगर आपका सिंपल सेंटेंस है क्या लगाएंगे आप, पूर्ण विराम। क्या लगाएंगे आप, पूर्ण विराम लगा दिए। इतना आपका सेंटेंस कंप्लीट हो गया। अगर मैं बात करूं दूसरा, गंगा यमुना गोदावरी या भारतातील नद्या आहेत। यहाँ पे क्या समझो, यहाँ पे this is very very important topic, please try to understand. क्या यहाँ पे गंगा यमुना मतलब क्या हो गया, कहीं ना कहीं क्या एक नदी की बात हो रही है, भले वो नदी अलग अलग है, नदी क्या है आपका अलग अलग है, लेकिन क्या हो रही है कहीं ना कहीं नदी की ही बात हो रही है। तो बेटा आपको यहाँ पे ये चीज याद आना चाहिए, स्वल्प विराम याद आना चाहिए कि सर यहाँ पे उत्तर में, यहाँ पे सबसे पहले उत्तर में क्या लिखेंगे कि माझी, माझी शाळा घरा जवळ आहे। ओके, ये क्या होगा उत्तर। अगर इसका उत्तर लिखेंगे तो आपको क्या आना चाहिए बेटा, स्वल्प विराम याद आना चाहिए कि सर यहाँ पे बहुत सारी नदियों का बात हो रहा है, तो क्या लिखेंगे उत्तर में, Ganga comma Yamuna comma Godavari comma Godavari यहाँ पे पूरा लगा के क्या लिख देंगे, आहे तो आपको दिया ही है। ओके, ये आपका सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा, आप पूरा यहाँ पे कॉपी कर लीजिएगा। मावशी तुम्ही कुठे राहतो राहता, यहाँ पे क्या कर रहा है बेटा तीसरे में, मावशी तुम्ही कुठे राहतो, मतलब क्या कर रहा है, प्रश्न पूछ रहा है। क्या कर रहा है आपका, प्रश्न पूछ रहा है। तो यहाँ पे क्या कर देगा, दो चीज आएगा बेटा यहाँ पे आपका। अब यहाँ पे आपको ये याद आना चाहिए, दुहेरी अवतरण चिन्ह, डायरेक्ट इनडायरेक्ट का जो बताया था, कामा डबल इन्वर्टेड कामा, यहाँ पे क्या आएगा आपका, सबसे पहले यहाँ पे ए आएगा क्योंकि पूछ रहा है कि मौसी, यहाँ पे कामा दिया है, मावशी तुम्ही कुठे राहता, क्वेश्चन मार्क और डबल इन्वर्टेड कामा। कभी भी question mark double inverted comma के पहले ही लगता है, इतना याद रखना होगा। कितनी सुंदर आहे ताजमहल, कितनी सुंदर आहे ताजमहल। बेटा यहाँ पे क्या कर रहा है, अपनी फीलिंग को बता रहा है, तो क्या लग जाएगा यहाँ पे लास्ट में उद्गार चिन्ह लग जाएगा। क्या पूरा कॉपी कर दो, क्या लग जाएगा, कितनी सुंदर आहे ताजमहल, उद्गार चिन्ह आपको याद आना चाहिए। उद्गार चिन्ह क्या था, इसका चिन्ह ये था, तो यहाँ पे मैंने लगाया। अब बेटा चलते हैं पांचवा, क्या आपका, तुझी शाळा कुठे आहे, तुझी शाळा कुठे आहे, तो क्या बोल रहा है, प्रश्न पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है बेटा आपका, प्रश्न पूछ रहा है, तो यहाँ पे क्या लगा देंगे आप, क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। आपका ये कहीं दो मार्क का कंप्लीट हो जाता है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैंने बताया आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। यहाँ पे देखा विराम चिन्ह दो गुण का था, आपको अपनी नोटबुक बना के आपको अपने मन से भी एग्जाम्पल लेके जब तक सॉल्व नहीं करोगे तब तक आपको बेटा कुछ नहीं आएगा। अगर आप अपने मन से ठाना है कि सर मुझे दो गुण किसी भी मतलब कि जो भी है दो गुण मुझे जाना नहीं चाहिए विराम चिन्ह में, क्योंकि अर्जुन सर ने इतने बेहतरीन तरीके से मुझे सिखाया है, बिल्कुल जाना नहीं चाहिए, क्योंकि आपको बहुत ही एकदम कट टू कट दिया हूँ, बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाया हूँ। मैं बोला ना जो भी है इसको बहुत ज़्यादा पढ़ने की जरूरत, जो मैं टिक किया बताया क्या क्या इंपॉर्टेंट है उतना भी पढ़ेंगे तो आपका कोई भी मार्क काट नहीं पाएगा। बच्चों तब तक के लिए बाय बाय, लव यू, जय हिंद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय मराठी, भारत माता की जय। फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ किसी अन्य ग्रामर के पार्ट के साथ।